दोस्तों सबसे पहले Vinit Sah YouTube channel family की ओर से सभी को हैप्पी नवरात्रि। और इस वीडियो में हम लोग यही सीखने वाले हैं कि Navratri Special status video कैसे बनाते हैं। और जैसा आपने वीडियो का स्टार्टिंग में वीडियो देखा था तो बिल्कुल इसी तरीके का वीडियो है। वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एकदम 3D effect में इस वीडियो को हम लोग सीखने वाले हैं। तो इस वीडियो को सीखने के लिए हम लोग चलेंगे अलाइट मोशन एप्लीकेशन में। उससे पहले बोलना चाहेंगे कि अगर आप चैनल पर नए हो, पहली बार आए हो, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना कि आने वाला हर वीडियो आपको टाइम टाइम मिलते रहेगा। चलिए अब आपको ले चलेंगे अलाइट मोशन एप्लीकेशन में और इस वीडियो को परफेक्टली एडिटिंग करके सीखने वाले हैं। तो चलिए फटाफट से सीख लेते हैं। गाइस अब हम लोग आ गए हैं अपना मोबाइल का होम स्क्रीन पर, एकदम ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले हम लोग को यहाँ से अलाइट मोशन एप्लीकेशन को ओपन कर लेनी होगी, ठीक है। इसके बाद से यहाँ पे कुछ ऐसा इंटरफेस आपके सामने ओपन होके आ जाते हैं। यहाँ पे एक प्लस का ऑप्शन मिलता है, प्लस वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पे 9:16 का रेशियो सेलेक्ट करेंगे, सेवन ट्वेंटी थर्टी एफ पे ब्लैक स्क्रीन लेंगे और क्रिएट प्रोजेक्ट पे आपको क्लिक कर देनी होगी, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे एक साउंड को हम लोग ऐड कर लेते हैं। जिस भी साउंड के ऊपर आप अपना वीडियो बनाना चाहते हैं वो ले सकते हैं। अगर यही साउंड आपको चाहिए तो मेरा टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लो, वहीं पे आपको मिल जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे प्लस करेंगे, मीडिया पे जाएंगे और अपना गैलरी से उसको ले लेंगे दोस्तों, ठीक है। तो अपना अलाइट मोशन ओपन कर लेते हैं और यहीं से हम लोग जो वीडियो बनाए थे, ये इसी वीडियो का ट्यूटोरियल है, तो इसी का साउंड हम लोग लेंगे, ठीक है। मेरी माँ के बराबर कोई नहीं, ऐसा ये गाना है, बहुत ही यूनिक है। अब इसी वीडियो पे क्लिक करेंगे दोस्तों, थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, एक्सेप्ट ऑडियो कर देंगे और वीडियो पे क्लिक करके वीडियो को डिलीट कर लेंगे। सिंपल काम है। सबसे पहले ये वीडियो जो हम लोग ऑडियो ऐड किए हैं, ऑडियो तो अभी सुनाएंगे नहीं आपको, ये कितना वीडियो का लेंथ है उसके लिए हम लोग ऑडियो सबसे पहले ऐड कर लिए हैं, ठीक है। अब यहाँ पे अपना एक फ़ोटो को ऐड करेंगे तो प्लस करेंगे और यहाँ पे मीडिया पे जाएंगे दोस्तों और अपना गैलरी से एक फ़ोटो भी ऐड करना होगा जो दुर्गा माँ का हो, तो ये वाला फ़ोटो हम लोग ले लेते हैं। रॉ फोटो ये वाला है। अगर सेम फ़ोटो पे ही आपको अगर वीडियो बनानी है तो सेम फ़ोटो ही आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा दोस्तों। और ये फ़ोटो लाने के बाद आपको थ्री डॉट पे क्लिक करना है, यहाँ से एक्स, ये जो ऑप्शन मिलता है फिल कॉम्पोजिशन एरिया, इसको क्लिक करना है, ठीक है। अब मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाएंगे, थर्ड वाला ऑप्शन लेके इस तरीके से करके आपको थोड़ा सा जूम कर लेना होगा, करेक्ट है। जूम कर लेने के बाद यहाँ से आपको स्क्रीन पे एक बार टैप करेंगे, सिलेक्ट करके लास्ट तक जाइए और ये देख सकते हैं इस फोटो पे क्लिक करेंगे, स्पीड पे क्लिक करेंगे और इस एरो पे क्लिक कर देंगे, ठीक है। यहाँ तक ये काम आपका कंप्लीट हो गया है, ठीक है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे बहुत ही ध्यान से देखना होगा। सबसे पहले आपको काम कर क्या करना है, इसी वीडियो में इस वीडियो में मैं जो भी मटेरियल यूज़ करूँगा सारे का लिंक आपको आसानी से डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, मेरे टेलीग्राम पे भी मिल जाएगा, तो दोनों जगह जहाँ से भी आप चाहें वहाँ से ले सकते हैं, ठीक है। अब चलिए उस पीएनजी को पहले मैं लेके आता हूँ दोस्तों, तो उसके लिए भी प्लस करेंगे, यहाँ पे मीडिया का ऑप्शन मिलता है, मीडिया वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। इसके बाद से उस पीएनजी को हम लोग यहाँ पे ऐड करेंगे दोस्तों, ठीक है।
अब गाइस आपको ये वाला जो पीएनजी है, ये वाला पीएनजी को ऐड करना है, ठीक है। ये वाला पीएनजी ऐड करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फिल कॉम्पोजिशन एरिया सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब ये देख सकते हैं Full screen में हो गया, ठीक है। आपको थोड़ा सा और भी हल्का सा यहाँ पे आपको जूम कर लेना होगा, करेक्ट है। इसको भी स्लाइड करके लास्ट तक जाइए और इस एरो को चूज कर लेंगे, ये लास्ट तक लग गया, परफेक्ट है। अब यहाँ पे एक चीज़ बहुत ही ध्यान से देखना होगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग इस पीएनजी पे अपना इफेक्ट को लगाएंगे, तो पीएनजी पे क्लिक कर लेंगे, यहाँ से मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाके यहाँ पे एक प्लस लगा देंगे, शुरू में एक प्लस लगा देंगे और इस साइड में रख देंगे, इस साइड में रखेंगे, ठीक है। ये देख सकते हैं यहाँ पे, जहाँ पे ये गाछ देख सकते हैं यहाँ पे खत्म हो जा रहा है, खत्म होने से पहले यहाँ पे रखना है, ठीक है। गाछ को यहाँ पे रखना है। ये लगभग देख सकते हैं उनतीस सेकेंड का वीडियो है, तो यहाँ पे लगभग पंद्रह सेकेंड पे हम लोग रखेंगे, पंद्रह सेकेंड तक आएंगे, पंद्रह सेकेंड चूज करेंगे, यहाँ पे प्लस कर लेंगे और इसको अब इस साइड से इस साइड से इस साइड में लेके जाएंगे, ठीक है, इस साइड, ठीक है। एकदम स्लो आस्ते आस्ते स्लाइड करेंगे। अब स्लाइड करने के लिए दोस्तों जैसे स्लाइड करेंगे यहाँ पे एक रेड लाइनिंग मिलेगा, उस रेड लाइनिंग को ज़रूर से ज़रूर आपको बरकरार रखना होगा, नहीं तो आप कर नहीं पाएंगे, दिक्कत होगा, ठीक है। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे रेड लाइनिंग को ही एकदम पकड़ के ही आपको रखना है और उसके बाद से उसको लेके जाना है, ठीक है। ऐसे ऐसे देख सकते हैं, रेड लाइनिंग को छोड़ना नहीं है, करेक्टली एकदम इस तरीके से लेके जाएंगे। जहाँ पे ये गाछ आपका खत्म हो जा रहा है वहाँ पे छोड़ देंगे, करेक्ट है। अब एकदम लास्ट में चले जाएंगे, एक और प्लस लगाइए, फिर इसको हम लोग वापस से लेके जाएंगे उसी तरीके से, ठीक है। इसको वापस से लेके जाएंगे करेक्टली, एकदम ध्यान से देखिए, उम्मीद है यहाँ तक एकदम क्लियर हो रहा होगा। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इतना ला के यहाँ पे छोड़ देंगे, करेक्ट है, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए, सबसे पहला इफेक्ट हम लोग लगाए हैं, ये, ये इधर जा रहा है, ठीक है ना, इधर में जा रहा है, ठीक है। एकदम इधर में क्लिक किए हैं और इस, ये इधर से मतलब लेफ्ट से राइट की तरफ जा रहा है, ठीक है। अब आपको करना क्या है वो ध्यान दीजिए। अब फोटो पे क्लिक करना है और फोटो पे क्लिक करने के बाद मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे जाकर शुरू में आ जाएंगे, ठीक है। शुरू में आके एक यहाँ पे प्लस करेंगे और इस फोटो को आपको इस साइड में लेके आना है, इस साइड में यहाँ पे लेके आएंगे, ठीक है, यहाँ पे, ठीक है। अब इसके बाद से पंद्रह सेकंड पे आप चले जाइए, पंद्रह सेकंड, लगभग पंद्रह सेकंड पे हम लोग जाएंगे। यहाँ पे दोनों का डिफरेंट, डिफरेंट डायरेक्शन में घूमना चाहिए, ठीक है। जैसे फोटो और पीएनजी में आपका डिफरेंट होना चाहिए। यहाँ पे प्लस कर लेते हैं। अब इसको हम लोग हाफ तक लेके, ये लास्ट तक लेके आएंगे, इस साइड में हम लोग स्लाइड करके लेके आएंगे फोटो को, दुर्गा माँ को, ठीक है। यहाँ पे स्लाइड करके यहाँ तक रखेंगे हम लोग, ज़्यादा स्लाइड नहीं करेंगे, इतना ही दूर तक करेंगे। अब एकदम लास्ट में चले जाएंगे, एक और प्लस लगा दीजिए और फिर वापस से हम लोग को इस तरीके से लेके जाना है, ठीक है। तब ये आपको थ्री डी लुक में आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये देख सकते हैं, इधर ज़्यादा नहीं, इधर इतना ही करके हम लोग छोड़ेंगे। अब ये अगर वीडियो प्ले करेंगे ना तो देखिए एकदम बहुत ही यूनिक लगेगा। इसका साउंड मैं बंद कर दिया हूँ, एक बार मैं वीडियो प्ले करता हूँ तो देखिए एकदम थ्री डी लुक में आपको यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। देख सकते हैं कितना यूनिक लग रहा है फोटो आपका इस तरीके से और इस तरीके से जा रहा है और ये आपका एकदम थ्री डी लुक में यहाँ पे देखने को मिल रहा है। अभी इसमें बहुत सारा काम अभी बचा हुआ है, वो भी मैं आपको इस वीडियो में अभी बताऊंगा नेक्स्ट में, तो एकदम ध्यान से देखते रहिए। परफेक्टली एकदम देख सकते हैं कितना यूनिक लग रहा है, कितना कमाल का लग रहा है। हो गया।
ये काम हो जाने के बाद आपको करना क्या है, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन में आप जाएंगे, वहाँ पे एक आपको कलर ग्रेडिंग का एक ऑप्शन मिल जाएगा, कलर ग्रेडिंग वो ऐड कर लेंगे। चलिए उसको मैं पहले कॉपी कर लेता हूँ। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये वाला कलर ग्रेडिंग आपको मिलेगा। तो ये चारों कलर ग्रेडिंग को यहाँ पे कॉपी कर लेंगे, वन टू थ्री फोर, ठीक है। यहाँ से ये वाला जो ऑप्शन है यहीं पे क्लिक करना है, यहाँ से कॉपी फोर लेयर कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ से बैक करेंगे, ठीक है। अब आपको उसी वीडियो पे आ जाना है जो वीडियो आप ऑलरेडी एडिटिंग कर रहे हैं। यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, सॉरी ये कॉपी वाला ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ से पेस्ट फोर लेयर कर देंगे और इस ये जो पीएनजी वाला जो है पीएनजी वाला को क्लिक करके ऊपर में ले जाकर छोड़ देंगे, ठीक है। आप देख सकते हैं ये इस तरीके से आपका फोटो में लग गया, बहुत ही परफेक्टली कंप्लीट हो गया, ठीक है। अब ध्यान देना है आपको, इस इस पीएनजी वाला पे क्लिक करना है, इफेक्ट पे जाना है, यहाँ से एड इफेक्ट पे जाओगे, उसके बाद से ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट को लेके यहाँ से स्टैंडर्ड सेटिंग को क्लिक करना है। अब ब्राइटनेस को हल्का सा आपको इंक्रीज करना है ताकि ये जो ब्रिक्स है वो पूरा क्लियर दिखाई दे। कॉन्ट्रास्ट को भी इधर से आपको बढ़ाना है, ठीक है। तो इधर से कॉन्ट्रास्ट को हम लोग हल्का सा बढ़ा देते हैं। अब ये देख सकते हैं बहुत ही अच्छा इफेक्ट, एकदम थ्री डी इफेक्ट आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अब इसमें एक काम और करना होगा, वो है इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक फ्लावर वाला फ्लावर पीएनजी मिल जाएगा, जो वीडियो है ब्लैक स्क्रीन वीडियो, उसको ऐड करना है। चलिए उसको भी मैं ऐड कर लेता हूँ पहले। अब गाइस ये ब्लैक स्क्रीन वीडियो हम लोग ऐड कर चुके हैं यहाँ पे, ठीक है। अब यहीं पे इसी पे वीडियो पे क्लिक करना है, ब्लेंडिंग पे जाएंगे, लाइटिंग पे जाएंगे और इसको स्क्रीन पे सेलेक्ट कर देंगे, ठीक है। अब आपका ये जो काम है कंप्लीटली बन के रेडी हो गया। अब इसको क्या करना है, इसको क्लिक करके होल्ड रखना है और इस पीएनजी के नीचे में रख देना है, ठीक है। अब इसके बाद से लास्ट में जाएंगे, लास्ट में लास्ट तक जाइए, ये एक्स्ट्रा पार्ट है थोड़ा सा, इसको आपको सिंपल से यहीं पे क्लिक करना है, यहाँ से ट्रिम टू राइट करके कट कर देना है, ठीक है। अब ये जो वीडियो है आपका प्रॉपरली बन के रेडी हो गया है। उम्मीद है बहुत ही क्लियरफुल आसानी से इस वीडियो को बनाना आप सीख गए होंगे, समझ गए होंगे, आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को जरूर एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों में भी शेयर करेंगे। धन्यवाद दोस्तों, thank you, thanks for watching. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, bye bye, love you all. इस वीडियो को सेव करने के लिए सिंपल काम है, शेयर वाला ऑप्शन पे जाएंगे, वीडियो सेलेक्ट रहेगा, यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो वीडियो आपका गैलरी में सेव हो जाएगा दोस्तों।